नमस्कार दोस्तो लाल चन्नन को रक्त चन्नन भी कहते हैं जो कि सुन्दर्त निखारने में बड़ा ही काम आता है अगर आप इसका फेश पैकिया फेश मास्क नियमित रुप से प्रयोग करते हैं तो आपकी त्वचा को कई प्रकार से लाब मिल सकता है चन्नन एक प्रक्रितिक सामगरी है जिसका कोई भी साइट इफेक्ट नहीं होता चाहे चेहरे का रंग साप करना हो या फिर मुहासो और पिगमेंटेशन से चुटकारा पाना हो घर पर बना हुआ लाज चन्नन का फेश मास्क आपके बड़ा ही काम आने वाला है अगर आपको त्वचा पर निखार पाना है तो चन्नन और मुलतानी मिट्टी बराबर बराबर मात्रा में दूद की मलाई या दही में मिलाकर पेश्ट बनाकर त्वचा पर लगाए ऐसे ही धेट सारे टिप्स है तो आई ये इन सभी टिप्स के बारे में जानते है त्वचा को पोशन प उचाने का काम करता है एक से दो चम्मच लाल चंदन पाउडर ले और उसमें साधारन सा बोड़ी ओईल मिक्स कर ले या फिर उसका पेश तयार करके लगाए गोरी तवचा के लिए अगर आपकी तवचा धूप और प्रदूशन की वज़ा से डल होती जा रही है तो दो चम्म को टोन करने के लिए ताजे नारियल का दूठ चार चम्मच और दो चम्मच बदाम तेल को चार चम्मच लाल चंदन पाउडर के साथ मिक्स करें और नियमित रुप से लगाए इससे आपको काफी फैदा मिलेगा इस क्रब भी बनाए चेहरे के डेट सेल्स को हटाने के इस क्रब लगाने के बाद चेहरे को हलके गरम पाने से धोना ना भूले तवचा से तेल हटाए अगर तवचा अईली है तो मुहासो का डर रहता है इसलिए एक चम्मच चंदन पाउडर में निमू का रश निचोड कर डाले और इस पेश्ट को नियमित रुप से चेहरे पर लगाए इससे पोर्च टाइट हो जाएंगे संटैन हटाए चेहरे अगर काला हो रहा हो तो दो चम्मच लाज चंदन पाउडर को दही या खीरे के रश के साथ मिक्स करके पेश्ट बनाए फिर इसे चेहरे पर लगाए चेहरे से पिग्मेंटेशन के दाग मिटाए चेहरे स आपको रिजल्ट जल्द दिखेगा मुहां से मिटाने के लिए नियमित रुप से चंदन पाउडर में हल्दी या सहद मिक्स करके चेहरे पर लगाए जुर्या मिटाए फेस मास्क पनाने के लिए दो चम्मच कैमोमाईल टी में चार चम्मच चंदन पाउडर मिक्स करे और लगाए तोचे की खुजली और सुजन दूर करे अजर चेहरे पर खुजली हो रही हो या फिर किसी भी प्रकार की एलर्जी हो तो किसी मसाज आइल के साथ चंदन पाउडर मिक्स करे और उससे अपनी तोचा को मसाज करे इससे आपको काफी फैदा मिलेगा तो दोस्तों इस इस वीडियो में आपने लाज चंद्रन के फैदों के बारे में जाना इस तरह की और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अब मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद